Hello and welcome friends, हम बात करते हैं सोनार की। सोनार क्या है? Sound navigation and ranging. इसका फुल फॉर्म क्या है? Sound navigation and ranging. तो सोनार क्या है? सोनार एक ऐसी युक्ति है जिसमें जल में स्थित पिंडों, जल की सतह के दूरी, दिशा तथा उनकी पिंडों की चाल मापने के लिए इस, इसका प्रयोग किया जाता है। इसमें किसके तहत इसकी इन सबको मापा जाता है? तो अल्ट्रासोनिक रेस की मदद से, इसके अल्ट्रासोनिक रेस की मदद से। सोनार क्या करता है कि अल्ट्रासोनिक रेस को सेंड करता है और वापस टकरा के, जैसे सोनार ने क्या किया, अल्ट्रासोनिक रेस छोड़ी, नीचे कोई ऑब्जेक्ट था पानी में, तो वो इससे टकरा के फिर वापस चलेगी। तो एक डिटेक्टर लगा होता है, उसने डिटेक्ट कर लिया कि कौन कोई नीचे ऑब्जेक्ट है या नहीं है। तो अगर वापस नहीं जाती है तो मतलब नीचे कोई ऑब्जेक्ट नहीं है, वापस टकरा के गई, कितनी दूरी है, उन सबको कुछ कैलकुलेशन से ज्ञात कर लेते हैं। लगा कहाँ होता है? तो जो शिप होती है ना, तो शिप के जो सतह होती है, नीची सतह, वहाँ पे इनको लगाया जाता है। किसको? डिटेक्टर को और सेंडर को। इसमें अल्ट्रासोनिक रेस को होती हैं जो नीचे जाती हैं, पिंड से टकरा के वापस ऊपर पहुंच जाती हैं, पिंड से टकरा के वापस पहुंचती हैं और उनको कैलकुलेट करके हम डिस्टेंस, कितनी दूरी है, क्या दिशा है और उसकी चाल क्या है, उन सबको माप लेते हैं। देखिए इमेज में देखिए, जहाज है, पानी की सतह, इसमें एक डिटेक्टर लगा हुआ है, एक सेंडर लगा हुआ है। डिटेक्टर है, सेंडर है। सोनार ने इसमें भेजा सेंड की अल्ट्रासोनिक रेस जो टकरा के नीचे ऑब्जेक्ट से वापस पहुंच गई। तो इसमें जो कितनी दूरी पे ऑब्जेक्ट है, मतलब कितनी दूर से टकरा के आ रही है, उसको कैलकुलेट कर सकते हैं। कैसे? जैसे ध्वनि की चाल मान लें अगर पानी में वी है और उसको वापस पहुंचने में लगा समय टी है, तो डिस्टेंस ज्ञात हो जाएगी। तो डिस्टेंस टोटल कितनी होगी? यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस डी थी, तो यहाँ से यहाँ से वापस भी गया तो कितनी हो जाएगी? डी। तो टोटल डिस्टेंस कितनी होती है? टू डी। तो कितना हो जाएगा? वी इंटू टी, मतलब वेलोसिटी, ध्वनि की चाल गुणा समय। डिस्टेंस किसमें आएगी? मीटर में, या जो भी यूनिट दी हो, किलोमीटर मीटर, उस हिसाब से चेंज होके। ठीक है, तो पता समझ में आ गया कि सोनार कैसे काम करता है। तो सोनार में अल्ट्रासोनिक रेस का प्रयोग करते हैं। ठीक है, इस फॉर्मूले से हम जहाज़ की समय, चाल, दूरी, इन सबको ज्ञात कर सकते हैं। चलिए, तो थी ये सोनार के बारे में। Thank you.